जब इस मूवी का ट्रेलर आया था सच में वो इतना ज्यादा वाहियत, इतना ज्यादा घटिया लगा था, कोई मन नहीं था इस मूवी को देखने के। Ek Villain Returns Movie देखने के पीछे रीजन ये था क्योंकि इसके अंदर John Abraham सर थे। दूसरा रीजन मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे भैया मूवी का रिव्यू करना था या फिर कोई मुझे वीडियो बनानी थी, उसके लिए रिव्यू करने के लिए कुछ ना कुछ तो देखना पड़ेगा। अब उसके लिए मुझे भले कचरा ही देखना पड़े और वो मैं देख कर आया हूँ। सच कहूँ, सच में कचरा देख कर आया हूँ। अपने दो घंटे बर्बाद कर दिए इस मूवी को देखने में। एक विलन जो पहले इससे पहले मूवी आई थी उस मूवी को अगर आप बात करें तो उसके अंदर रितेश देशमुख जो एक सीरियल किलर बने थे, नेगेटिव शेड में उनको दिखाया गया, तो बहुत बढ़िया कलाकारी उन्होंने की थी और हमें देखकर वो जज, मतलब हम जब उनको देख रहे थे बहुत अच्छे भी लगे थे, बहुत जच भी रहे थे अपने रोल के अंदर। Ek Villain की कहानी काफी अच्छी थी, उनके उस मूवी के गाने काफी बढ़िया थे, इसलिए वो मूवी एक तरीके से हम कह सकते हैं कि उसने बहुत अच्छा परफॉर्म परफॉर्म किया था। लेकिन वहीं Ek Villain Returns जिसके अंदर कहानी, यार सच कहूं कहानी कहना इस मूवी के लिए तो कहानी की बेइज्जती हो जाएगी, उसका अपमान हो जाएगा। इतनी वाहियात तरीके से इसके अंदर चीजों को दिखाया गया, आप सह ही नहीं सकते, इनटॉलरेबल पूरी मूवी है। और उसके साथ साथ इन सबसे बड़ी चीज जो आपको इनटॉलरेबल या फिर कहूँ एक टॉर्चर के रूप में जो आपको नजर आएगी वो है Arjun Kapoor. और Arjun Kapoor को एक्टिंग करते हुए देखना यार वो सर में दर्द कर देता है। एक पल के लिए मैं मूवी सह सकता हूं, लेकिन Arjun Kapoor को एक्टिंग करते हुए बिल्कुल भी नहीं देख सकते। पूरी मूवी के दौरान वो पूरी मूवी के दौरान सिर्फ और सिर्फ बाइक पे नजर आए, उनका हगना मूतना सिर्फ और सिर्फ बाइक पे। भाई वो कितनी बकवास चीज लग रही है, इतनी घटिया पंती है यार वो बाइक पे दिखाना। अरे क्या दिखा रहे हो यार, एक तरीके जो जो करेक्टर दिखाया गया है ना Arjun Kapoor का, यार वो गुस्सा आता है यार उस करेक्टर के ऊपर, इरिटेशन होती है उस चीज को देखकर। आप ये कहोगे कि यार वो इसने एक गुस्से वाला दिखाया था, गुस्से वाला तब तो इरिटेशन हो गई। नहीं भाई, एक गुस्से वाला अलग देखने को होता है, लेकिन ये जो करेक्टर है, अरे यार सर में दर्द हो गया यार इस मूवी को देखकर। सच में इस पूरी मूवी को देखने के बाद जो स्टोरी मेरे दिमाग में आई कि भैया इसमें क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, बस वो यही है कि भैया दो व्यक्ति हैं, उनको दो लड़कियों से प्यार हो जाता है। शुक्र है बॉलीवुड वालों ने दो लड़कों को दो लड़कियों से प्यार करते हुए दिखा दिया, ये बॉलीवुड वाले पता नहीं कुछ और ही दिखा सकते थे। अब यहां पर दोनों लड़कों के दिल टूटे हुए हैं, वन साइडेड लव है, इन दोनों में से कोई एक सीरियल किलर बन के निकलता है हमारे सामने। अब सीरियल किलर कौन है ये पूरी मूवी में देखने के बाद ही पता चलेगा। सच कहूं आपको पता चल जाएगा कि सीरियल किलर कौन है। इवन ट्रेलर देख लो, आपको सच में पता चल जाएगा कि सीरियल किलर कौन है इस मूवी के अंदर। मेरा मन तो है लेकिन मैं स्पॉइलर नहीं देना चाहता। स्पॉइलर इस मूवी के लिए मैं बात कर रहा हूँ, स्पॉइलर की। मूवी की अगर मैं फर्स्ट हाफ की बात करता हूँ, वो इतना इलॉजिकल, इतना ज्यादा वो नॉनसेंस तरीके से बनाया गया है ना यार, आप अपना दिमाग या फिर अपना सर ना वहीं पर जमीन पे मार रहे होगे थिएटर में कि यार ये क्या देख रहा हूं मैं यार, सच में ये देखने के लिए मैंने अपने पैसे दिए थे, इतनी वाहियात, इतनी घटिया चीज को देखने के लिए पैसे दिए गए हैं। Ek Villain Movie था, उस मूवी को देखकर हम Ek Villain Returns Movie देखने आए हैं। लगा होगा कि यार वो ऐसी मूवी निकलेगी, कहानी को और अच्छे से दिखाया गया होगा, लेकिन इसके अंदर भाई वो फर्स्ट हाफ, सच कहूं आप उसे जितना बकवास बोलोगे, जितना बकवास बोलोगे उतना ही कम है। इतनी वाहियात है, इतनी वाहियात है।
गाली देने का मन है, सच में गाली देने का मन है, लेकिन मैं देता नहीं हूं, इसलिए मैं दे नहीं रहा हूं इस मूवी को। इस मूवी के मेकर्स को लगा होगा यार जनता तो पागल है, उनके दिमाग में तो कचरा भरा हुआ है, कुछ भी बना दो उनके लिए वो देख ही लेंगे, भला वाहियात टट्टी बना दो फिर भी वो देख लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, जनता हो गई है समझदार, अब उनको समझ में आता है कि क्या उनको देखना है और क्या उनको नहीं देखना है। इस मूवी के मेकर्स के दिमाग में कचरा भरा हुआ है, एक तो अपना कचरा हटाकर देखो तुमने क्या बनाया। वैसे देखने की क्षमता होती है तो देख ही लेते कि क्या बनाया है उन्होंने। नाम तो इस मूवी का ऐसे रखा Ek Villain Returns, और सच कहूं इस मूवी को देखने के बाद जनता रिटर्न नहीं होने वाली है थिएटर में इस मूवी के मेकर्स के लिए तो कभी भी नहीं भाई। ये इतनी वाहियात मूवी यार कौन देखने आएगा यार। अगर मैं सेकंड हाफ की बात करूं वो इसलिए आपको पसंद आएगा या फिर इसलिए आप उससे थोड़ा बहुत कनेक्ट हो पाएंगे, मूवी आप सह पाएंगे just because of John Abraham sir की वहां पर एंट्री हो चुकी होती है, उनकी भी एक कहानी दिखाई जा रही होती है कि उनको भी प्यार होता है किसी लड़की से, अब वो कैसे वन साइडेड है उनकी तरफ से वो जब दिखाया जाता है तो वहां पर आप जब मूवी देखते हैं तो इसके अंदर इंटरेस्ट आ जाता है, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आ जाता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि आपको पूरी मूवी बहुत अच्छी लगने लग जाती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जहां पर आपको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आने लगता है तभी Arjun Kapoor की एंट्री हो जाती है। वो यही इसलिए एंट्री करवाई जाती है कि भैया तुम्हें इंटरेस्ट आ कैसे गया, कैसे तुम इस मूवी से कनेक्ट हो गए, ऐसे होने ही नहीं दूंगा ना। Arjun Kapoor तो वहां पर अपना इरिटेशन वाला काम कर देते हैं और इतना गुस्सा आता है फिर इस मूवी को देख करके यार क्या देख रहा हूं यार मैं, क्या देख रहा हूं सच में। पूरी मूवी में सच कहूं प्रिडिक्टेबल है, कोई कहानी नहीं है इस मूवी के अंदर, कोई परफॉर्मेंस नहीं है इस मूवी में। John Abraham सर को अगर उनकी परफॉर्मेंस साइड में हटा देते हैं, कोई गाने नहीं है इस मूवी के अंदर, पता नहीं क्या सोचकर इधर उधर की एक लव स्टोरी चकी है, वो सच में लव स्टोरी है यार। दो चकलो दो लोगों को, उनको दो लड़कियों से प्यार दिखा दो, एक को सीरियल किलर दिखा दो, एक मार रहा होगा, दूसरा उसके पीछे स्माइलिंग फेस उसका यूज कर रहा होगा, ब्लै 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 कुछ भी, मतलब वैसे बैठे होंगे लिखने, हाँ यार क्या लिखूं, जो मन में कचरा आया वो लिख दिया, उतार दिया अपनी स्क्रिप्ट के ऊपर और बना के रख दिया। ये टट्टी मूवी यार, मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं जीरो दे देता, लेकिन John Abraham सर है उनको देखा, उनको देख के मतलब ये थोड़ी बहुत मूवी, थोड़ी बहुत मूवी मैं सह पाया, सिर्फ उनके लिए थ्री आउट ऑफ टेन स्टार दूंगा। बाकी मुझे ये समझ नहीं आ रहा है यार आईएमडीबी के ऊपर इस मूवी को सेवन से ऊपर स्टार मिले कैसे हुए, कौन है यार ये लोग, भांग पी के इस मूवी को रेटिंग दे रहे हैं क्या, कुछ भी मतलब कुछ भी देख लो यार कुछ। फिर कहते हैं यार ये लोग हमें बेरोजगार हैं, हमें नौकरी नहीं मिलती इसीलिए तो नहीं मिल रही। यार तुम अपना दिमाग ही यूज नहीं करते हो, तुम्हारे पास दिमाग की कमी है, तुम इस कचरा देख देख कर कचरा हो गया तुम्हारा दिमाग। सच में पहले इन कचरा मूवीज को देखना छोड़ो, फिर अपनी स्किल पे वर्क करो और कोई रोजगार ढूंढ लो। इन मूवी को देखने से कुछ भी नहीं होने वाला भाई साहब। तो अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं करने वाला कि ये मूवी जाकर देखो, मत देखो यार। मतलब ये जो पैसे हैं इनको कहीं और आग लगा दो यार, उससे बेटर तो यही रहेगा। थोड़ा बहुत गर्म महसूस जरूर हो जाएगा लेकिन फिर भी, फिर भी सही रहेगा इस मूवी को देखने से। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है, अपने पैसों को एक तरफ रखकर और इस मूवी को देखना। मैं ये कहूंगा कि मूवी को ना देखो, पैसों को आग लगा दो, फिर भी थोड़ा अच्छा महसूस हो जाएगा तुम लोगों को। <laughs> क्या बोल रहा हूं यार। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।